तो भाई आज Triber के ओनर्स Triber को लेके कहाँ जा रहे हैं, ये बहुत ही अच्छी जगह है एक, बहुत ही मतलब आपको मज़ा आ जाएगा देख के। लेकिन थोड़ा बहुत वीडियो क्वालिटी में मुझे लगेगा आज फ़र्क पड़ेगा। ठंडा मौसम होता है तो आपने देखा होगा कि थोड़ा थोड़ा सा वो नीली नीला सा कुछ इफेक्ट जैसा आ जाता है कैमरों में, तो इसको थोड़ा बहुत आप इग्नोर करें वीडियो की क्वालिटी को। लेकिन जो आज हम जिस जगह पर जा रहे हैं तो वो आप मुझे लगता है कि ऐसी जगह पर Renault Triber का टेस्ट मुझे नहीं लगता कि और अच्छे से होगा। लेकिन एक बात है कि हम इसमें सात नहीं पांच बंदे जा रहे हैं। पीछे वाली सीट आपको पता है रिमूव कर दिया सामान वगैरह के लिए। तो चलिए आज देख ही लेते हैं इस गाड़ी का परफॉर्मेंस कैसा कैसा हुआ। तो चलिए चलते हैं। तो देखिए हिली एरिया पे तो आपको मैंने एकदम से ही पहुंचा दिया, लेकिन अब इस जगह पर देखिए मैं आपको बताऊं, अब मैं वीडियो अगर आपको बताता उतर उतर के तो वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाती और मुझे लग लग भी रहा है कि देखिए इधर क्वालिटी ज़्यादा कुछ अच्छी तो नहीं आ रही है, इसको बस आप इग्नोर करें। लेकिन जो बात आपको पता होनी चाहिए इस गाड़ी के बारे में कि भाई परफॉर्मेंस जो है इस गाड़ी की वो एक नंबर निकल के, पाँच लोगों के साथ मैं कहूँगा आपको कोई दिक्कत ही नहीं है इस गाड़ी में हिली एरिया पे। लेकिन माइलेज आप ज़रूर कर सोचेंगे कि इस गाड़ी की माइलेज हिली एरिया पे कैसे होगी। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बताऊं, यहाँ पे रास्ते रास्ते जो है वो कच्चे हैं, आप देख रहे होंगे कच्चे रास्ते जहाँ पे मतलब जो रेत वगैरह भी गिरी हुई है, जिससे गाड़ी को जो ट्रा, ट्रैक्शन वगैरह होता है उसको लूज़ करने में भी दिक्कत आ जाती है, मतलब गाड़ी को जो है टायर पूरी तरह से चल नहीं पाता। लेकिन ऐसी अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं आई। लेकिन माइलेज की मैं बात करूँ तो इस गाड़ी की माइलेज हमें जिस तरीके से हमें इसे चलाया तो मुझे लगता है जो हमने ज़्यादातर गियर यूज़ ही किया है इसमें, तो वो दूसरा तीसरा चौथा ये गियर नॉर्मल लगे हैं इस पर। और माइलेज अब देखिए बात आ जाती है माइलेज की, तो बारह की माइलेज गाड़ी ने हमें दी है, जो मुझे लगता है इस हिसाब से काफ़ी अच्छी है। मतलब मैं ऐसा नहीं कि पूरे, वैसे तो इस गाड़ी ने हमें नॉर्मल एवरेज अगर आप देखें पूरे जो हमारे ट्रिप की तो उसमें तो हमें सतारह अठारह के आसपास की दी है, लेकिन इस जगह पे थोड़ा बहुत जितना किलोमीटर है पाँच से दस किलोमीटर के आसपास है, यहाँ पे थोड़ी सी माइलेज की ड्रॉप हुई है, जो मुझे लगता है कि हर गाड़ी की होगी ही होगी। क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर आप तेज़ चलाएंगे तो गाड़ी को आपका मतलब खड्डे वगैरह में जाने से बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो ये बात तो परफॉर्मेंस की होगी। बाकी आप नज़ारे तो देख ही रहे होंगे, तो नज़ारे थोड़े बहुत मैंने रिकॉर्ड किए थे, मंदिर वगैरह मैं आपको दिखा दूंगा। और फूल वगैरह देखिए जो काफ़ी अच्छे थे यहाँ पे, तो ये भी इसकी चटनी बनती है तो जा काफ़ी अच्छी होती है वो। तो ये बातें तो हो गई अब आपके व्यू की। लेकिन देखिए एक बात आ जाती है कि अब आप कहेंगे कि यार पांच लोगों के साथ तो कोई दिक्कत, सात लोग ले जाते तो क्या होता। तो सात लोगों के साथ देखिए मैं हम अभी सोच ही रहे हैं फिर से जाने की वहाँ पर, तो देखेंगे सात लोगों के साथ भी होता है कुछ या नहीं। लेकिन ऐसे नॉर्मल मैं बताऊँ तो मुझे नहीं लग रहा है इस गाड़ी के बारे में कि एक गाड़ी का इंजन हार मानने लग जाता है। इससे ज़्यादा डिफ़िकल्ट जगह तो मुझे लगता है कहीं ही जाकर मिलेगी। अगर आप हिमाचल से बाहर है तब तो मुझे नहीं लगता कि इतनी बुरी तरह से मतलब इतने हिली हिली एरिया पे आप जाएंगे। तो ये बात तो हो गई। तो आप सभी को बस एक बात मैं बताना चाहता हूँ कि गाड़ी बहुत अच्छी तरीके से मतलब ऐसी चीज़ों को हैंडल कर लेती है। कंफर्ट भी अच्छा, राइड क्वालिटी भी अच्छी और इंजन भी मतलब सफिशिएंट है, मुझे तो ऐसा लगता है प्राइस के हिसाब से। बाकी हमने बेस मॉडल लिया है तो इसका तो आप क्या कहें, क्योंकि देखिए काफ़ी वैल्यू फॉर मनी आपको ये मिल जाता है, मतलब इस हिसाब से जो आपका पर्पज़ हो। तो ये था वीडियो में, बाकी सेकंड पार्ट में इसका आपको ले आऊँगा अगर मुझे लगा कि बहुत, देखिए इसके बारे में बातें बहुत ज़्यादा है करने के लिए तो मैं उसमें बताऊँगा। तो ये वीडियो मैं अभी डाल रहा हूँ, बाकी सेकंड पार्ट आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा। तो।